दिल्ली शहर के भारती इतिहास में जिक्रना करना किसी शरीर को उसकी आत्मा के बगैर होने जटना है यहां हर उसकाल के अवशेश, इमारते और समारक मौजूद हैं जिसने भारत के इतिहास में एहम भूमेका निभाई है ठीक वैसे ही एक समारक है जन्तरमंतर जिसका स्थापत्य बहुत अनुखा है मगर इसके एतिहास एक पहलूओं से आज भी बहुत लोग नावाकिफ हैं मध्य दिल्ली में मौजूद कनौट प्लेस के करीब जन्तरमंतर दिल्ली के सबसे पुराने वेदशालाओं या अब्जरवेटरी में गिनी जाती है सन 1724 में जैपुर के महराजा जैसिंग द्वितिय द्वारा निर्मित जन्तरमंतर दो शब्दों से बना है जन्तर यानि यंत्र और मंत्र यानि गड़ना करना इनको मिला कर देखें तो इनका अर्थ है गड़ना करने वाला यंत्र यहाँ पर चार प्रमुख यंत्र हैं समराट यंत्र, राम यंत्र, जैप्रकाश यंत्र और मिश्रय यंत्र इनके अलावा यहां और भी ऐसे कई अंत्र हैं जो समय मापने, मौसम का अनुमान और ग्रहों के बारे में जानकारी प्राप्त करने हैं तू प्रयोग किया जाते थे आईए आपको इसकी ग्यानवर्धत यात्रा पर ले चलते हैं जंतर मंतर के निर्माण के पीछे का मुख्य कारण, खगोली सारणी या एस्ट्रोनॉमिकल टेबल को परिशुद करना यहां तक सूर्य, चंद्र और ग्रहों की गतिविधियों की जानकारी को प्राप्त करने का था इसके निर्माण का मुख्य बीच, भारतिय खगोल विदों के बीच, उनके तरक में हो रहे अंतर से बोया गया था इसको देखते हुए जैसिंग ने पंदरवी शताब्दी के शासक उलुग बेग के उसबेगिस्तान की राजधानी समरकंद में स्थित वेद शाला से नसीहत ली और फिर उनको जन्तर मंतर के निर्माण का उपाय सूझा बेग और येरोब के खगोली सारणी और अपने निजी उपकरणों की सहयता के साथ साथ जन्तर मंतर ने जैसिंग को अपने अवलोकन कार्य में बहुत सहयता की जिसको उन्होंने जिज मोहमद शाही में ढाला जिसमें करीब एक हजार अठारा तारों की सूची भी शामिल है जन्तर मंतर को साकार करने के लिए जैसिंग ने ग्रीस में हुए खगोली प्रगती को इसाई पादरियों के माध्यम से जाना वही उन्होंने बेबिलोन और चीन में प्राचीन वेदशालाओं के बारे में जानकरी प्राप्त की साथ ही साथ इन्होंने टॉलमी और यूकलिट जैसे दिगज खगोल विदों के कारियों को भी पड़ा इनसे मिला ग्यान जंतर मंतर के निर्माण कार्य में जैसिंग के लिए बहुत मददगार साबित हुआ दिल्चस बात ये है कि जंतर मंतर के निर्माण के बाद जब कई यूरोपिय पादरी और चीनी खगोल विद यहां आए तब उन्होंने सामूहिक तोर पर इस बात को माना कि जंतर मंतर सबसे स्पष्ठ खगोलिय वेद शाला या एस्ट्रोनॉमिकल अब्जर्वेटरी है हाला कि जंतर मंतर के निर्माण का वर्ष सन 1724 बताया जाता है कई एतिहासिक तथियस सन 1710 बताते हैं दोनों वर्ष भले ही अपनी ओर से वाजिब हैं क्योंकि इसका निर्माण मुगल बादशा मुहम्मत शार रंगीला के राजकाल के दौरान हुआ था और ये दोनों वर्ष उसी काल में गिने जाते हैं दरसल सन 1910 में लगे तख्ती पर इसका निर्माण वर्ष सन 1710 बताता था मगर काफी अध्ययन और शोद के बाद ये बात साबित हुई कि इसका निर्माण वर्ष सन 1724 है क्या आप जानते हैं कि भारत में एक नहीं बलकि पांच जंतर मंतर हैं दिल्ले के साथ साथ इन जंतर मंतर का निर्माण जैपुर, मतुरा, वार्णसी और उज्जैन में सन 1724 से लेकर सन 1734 तक किया गया था इनके निर्माण का कारण इनकी एतिहासिक, राजनेतिक और सांस्कृतिक महत्वता थी इन में से मतुरा का जंतर मंतर सन 1857 की करांती के दोरान शतिग्रस्थ हुआ और वही जैपुर का जंतर मंतर सन 2010 में युनेसको की विश्व धरोहर सूची में दर्ज हुआ क्या आपको भारत में आयोजित नौवे एशियाई खेलों का लोगो या चिन्ह याद है? पहली नजर में शायद बहुतों का जवाब आएगा जंतर मंतर मगर जंतर मंतर में तो कई यंतर हैं फिर ये कौन सा यंतर है? ये है मिश्रय यंतर, जो 1982 में आयोजित एशियाई खेलों का ओफिशियल लोगो या आपचारिक चिन्ह बना सन 1982 में ये डाक टिकटों और 10 और 25 पैसे और यहां तक 2 और 100 रुपेयों के सिक्कों में भी देखा गया था जिस तरह से लंदन का हाइड पार्क विरोध धरनों के गड़ के तौर पर मशूर हुआ है ठीक वैसे ही जंतर मंतर भी भारत के हाइड पार्क के तौर पर उभर कर सामने आया है इसकी शुरुवात सन 2011 से हुई थी जब अन्ना हजारे ने गयर भरष्टाचार आंदोलंग किया था तब से जंतर मंतर प्रतिशोद का केंदर रहा है अठारवी शताब्दी के मध्यमें शेत्रिय ताकतों से हुई जंगों से लेकर 1857 में हुई करांती के कारण जंतर मंतर को भारी तबाही से गुजरना पड़ा था सन 1947 में भारत की स्वतंतरता के बाद सन 1958 में इसको राश्ची समारक का दर्जा दिया गया था जिसके बाद इसके पुनर निर्माण का काम शुरू हुआ था आज जंतर मंतर दिल्ली की प्रमुख पहचानों में से एक गिना जाता है जहां खगोल विज्ञान और स्थापत्य का अद्भुत मिलन दिखाई देता है झाल